महाराष्ट्र के चंद्रपुर में एक हैरान करने वाली घटना सामने आई। 10वीं और 12वीं की कक्षा में पढ़ने वाले दो नाबालिग लड़कों ने अपनी परीक्षा खत्म होने के बाद घूमने के लिए गाड़ी की जरूरत पूरी करने के लिए चोरी की घटना को अंजाम दिया है। घटना बल्लारपुर थाना क्षेत्र की है। फिलहाल 10वीं और 12वीं कक्षा की परीक्षा चल रही है। परीक्षा खत्म होने के बाद घूमने के लिए गाड़ी चाहिए, इसलिए दो नाबालिग लड़कों ने शहर के दादाभाई नौरोजी वार्ड के एक कॉलोनी से रात के 2 बजे एक मोटरसाइकिल चुराई। मोटरसाइकिल की नंबर प्लेट हटाकर उस पर सिद्धू मूसेवाला का फोटो लगाया और गाड़ी की टंकी पर अपना नाम भी लिखा। गाड़ी स्टार्ट करने के लिए बाकायदा एक बटन भी अलग से लगाई। पुलिस अधिकारी उमेश पाटिल ने बताया कि इनके बाकी दोस्तों के पास गाड़ी है, लेकिन इनके परिवार की माली हालत ठीक नहीं होने से इनके पास गाड़ी नहीं है, इसलिए इन दोनों ने चोरी की घटना को अंजाम दिया है। पुलिस के मुताबिक एक मोटरसाइकिल चोरी की घटना के बाद दोनों दूसरी गाड़ी चोरी के फिराक में भी थे। घटना 9 मार्च की रात करीब 2 बजे की है। चोरी की रिपोर्ट मिलते ही पुलिस ने जांच शुरू करते हुए पूरे शहर के सीसीटीवी फुटेज खंगाले। सीसीटीवी फुटेज में दोनों नाबालिग गाड़ी को धक्का मारकर ले जाते हुए नजर आ रहे हैं। घटना रात की होने से सीसीटीवी में चोरों के चेहरे नजर नहीं आ रहे हैं, लेकिन उनके पांव की सफेद चप्पल और उनके कद काठी के आधार पर पुलिस ने आरोपियों को धर दबोचा और चोरी का मामला दर्ज कर मोटरसाइकिल बरामद कर ली। पुलिस के मुताबिक ये उनकी पहली चोरी है, इससे पहले उनका कोई आपराधिक रिकॉर्ड नहीं है।
तारीख 9/3/2023 को रात को 2 बजे दादाभाई नौरोजी वार्ड से एक मोटरसाइकिल चोरी की घटना हुई थी। उसमें रिपोर्ट आया, उसमें ऑफेंस रजिस्टर किया। ऑफेंस रजिस्टर होने के बाद मोटरसाइकिल जहाँ से गई वहाँ से लेके तो लास्ट तक फुटेज के जरिए उसको डिटेक्ट किया। उसमें 2 बच्चे मोटरसाइकिल चुराया और दूसरे मोटरसाइकिल चुराने का भी प्रयास किया। उन्होंने मोटरसाइकिल चुराया, एक 10वीं में है, एक 12वीं में है। चुराने के बाद उसके ऊपर अपने खुद के नाम डाले और वो मोटरसाइकिल काय के लिए चुराई उन्होंने, तो उनको exam होने के बाद उनको घूमने के लिए वो मोटरसाइकिल उनको होना था करके उन्होंने दोनों मोटरसाइकिल एक चुराई थी और दूसरे का प्रयास किया था। चोरी का मामला दर्ज हो चुका है। वो अंडर 18 होने के बाद अंडर होने से वजह से उनके माता पिता ने उसका हवाला कर दिया। बाद में उसमें कोर्ट में उसका मामला दर्ज हो जाएगा।
बल्लारपुर से सुनील ताइडे की एक्सक्लूसिव रिपोर्ट।